हेलो दोस्तों, मैं दीपक, आप अपना चैनल Deepak Railway Vlogs में स्वागत करता हूं। आज हम लोग नंबर सिस्टम का अब अगला टॉपिक सीखेंगे। जैसा कि देखिए, इसमें हम लोग को सीखना है कि स्थानीय मान और जातीय मान। बहुत ही इजी चैप्टर है, लेकिन थोड़ा सा कंपटीशन के एग्जाम में बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम्स आ जाता है, इसलिए हमने इस पर वीडियो बना दिया है। जैसा कि देखिए, इसमें बोल रहा है कि seven eight nine six four three six two one में पाँच का स्थानीय मान और जातीय मान बताएं। तो देखिए, बहुत इजी है। स्थानीय मान का मतलब होता है ये जो पाँच है इसका स्थान पर का मान कितना है, यानी कि पाँच स्थानीय मान पूछेगा तो पाँच लेंगे और इसके जितने पहले जितने अंक है उसको लिए जीरो ले लेंगे। एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच तो है ना, तो ये क्या हो गया, स्थानीय मान हो गया। और जातीय मान जो होता है, जातीय मान का दूसरा नाम है अंकित मान, अंकित मान, अंकित मान भी बोलते हैं। तो देखिए, अंकित मान और जातीय मान जो होता है, जो अंकित किया हुआ है वही होता है। यानी अगर जातीय मान पूछे तो ओनली पाँच ही होगा, ओनली क्या होगा, पाँच ही होगा। स्थानीय मान पूछे तो उसका मतलब प्लेस्ड वैल्यू, यानी कि कितना उसका मान होगा यहाँ पे, इस पूरा को लेते हैं। लेकिन जातीय मान या अंकित मान कहे तो बस जो दिया हुआ हो, जो लिखित है वही होता है। देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो में कह रहा है कि एक दो तीन चार पाँच दो में दो के स्थानीय मानों का योगफल क्या होगा। अब देखिए इसमें दो दो ठो है और दोनों के स्थानीय मानों का योगफल पूछ रहा है, तो बहुत ईजी है। इस दो का स्थानीय मान क्या होगा, दो, और इसके बाद चार जीरो, और इस दो का स्थानीय मान क्या होगा, खाली दो रहेगा। अब इस दोनों को जोड़ दीजिए तो हो जाएगा, यही आपका आंसर यही होगा। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर तीन कि एक दो तीन चार पाँच में तीन के स्थानीय मान तथा जातीय मान का अंतर क्या होगा। तभी हम लोग सीखे हैं कि स्थानीय मान क्या होता है, प्लेस्ड वैल्यू, यानी कि इस तीन का स्थानीय मान कितना होगा, तीन सौ होगा, और इसका जातीय मान क्या होगा, ओनली तीन होगा, ओनली तीन होगा। तो इसको क्या करना है, अंतर करना है तो घटा दीजिए, यानी सात नौ और दो, यही आपका क्या होगा, आंसर हो जाएगा। अब देखिए थोड़ा सा दिक्कत इसमें आता है, बहुत सारे लोग बोल रहे होंगे कि ये सब तो स्थानीय मान आ जाता है, लेकिन इसमें जो पॉइंट में देता है तो थोड़ा सा दिकदार होता है। तो कुछ भी नहीं इसको करना है, इसमें एक का जाति स्थानीय मान पूछा तो एक ले लेंगे। और देखिए जब दशमलव में रहता है अंक तो उसको क्या करते हैं, बट्टा में लेना पड़ता है। अब देखें कि कौन अंक इधर है तो एक दो, यानी कि इसके बट्टा में दो जीरो देना पड़ेगा, यानी एक बट्टा सौ होगा। अगर वैसे ही पाँच का पूछता तो पाँच बट्टा एक दे के तीन जीरो देना पड़ता। आशा करते हैं आपको ये शॉर्ट ट्रिक समझ में आ रहा होगा। अगला है कि दो पूर्णांक एक बटा दो में कितने एक बटा दो है, दो पूर्णांक एक बटा दो में कितने एक बटा दो है। तो देखिए क्या करेंगे, एक बटा दो से इसमें भाग दे दीजिए, मिल जाएगा। यानी कि इसको पहले पूर्णांक को बटा में पूरा रूप से बदल लीजिए तो पाँच बटा दो हो जाएगा। और इसको भाग देने के लिए क्या करना होगा, भाग देंगे ना तो एक बटा दो होगा। और इसको अगर हम लोग गुना में पहले बदलेंगे ना भाग देने से पहले, तो पाँच बटा दो इसको दो बटा एक हो जाएगा, ये कटेगा तो यानी कि पाँच ठो इसमें होगा आंसर। उसी तरह से इसमें है कि चार पूर्णांक छः बटा पाँच में कितने एक बटा दस है, तो देखिए इसको पहले तो बदल लीजिए, पाँचों का बीस छः छब्बीस अब बटा पाँच। अब इसको भाग देना है तो गुना में ही डायरेक्ट बदल लेते हैं तो ऊपर हो जाएगा पलट के, यानी पाँच से दो बार में कटेगा, यानी छब्बीस दूना बावन, इसका कितना होगा आंसर, बावन होगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत ईजी है। कह रहा है कि यदि एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस डॉट डॉट दस तक का योगफल जो है पचपन है, एक से लेकर दस तक का योगफल कितना है, पचपन है, तो छः बारह अठारह चौबीस से लेकर साठ तक का योगफल कितना होगा। अब देखिए इस चीज़ में हम लोग देखते हैं कि कुछ ना कुछ कॉमन होता है। अब देखिए इसमें क्या है, छः, अगर हम लोग छः इसमें से अगर हम लोग कॉमन ले लें तो क्या हो जाएगा, अगर सब में से लीजिएगा तो यहाँ एक बचेगा, यहाँ दो बचेगा, यहाँ तीन बचेगा, यहाँ चार डॉट डॉट, यहाँ दस बचेगा। तो जैसा कि देख रहे हैं कि इसका मान हम लोग को यहाँ ऑलरेडी दिया हुआ है, तो क्या करेंगे, यहाँ छः गुना पचपन कर दीजिए, आपका क्या होगा, आंसर आ जाएगा। नहीं छः से इसमें गुना कीजिएगा तो तीन सौ तीस होगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है। आशा करते हैं आप लोग को ट्रिक समझ में आ रहा होगा। एक और क्वेश्चन है इसका, इसी पर आधारित। अब देखिए जैसे कभी-कभी ऐसा भी क्वेश्चन रहता है कि एक दो तीन प्लस डॉट डॉट प्लस उनचास प्लस पचास और फिर घटने लगता है, यानी एक से पहले पचास तक बढ़ा, फिर पचास से उनचास ऐसे घटते एक तक आ गया। और इसका अगर योगफल पूछता है तो हम लोग देखते हैं कि बीच वाला मान जो मेन वैल्यू जहाँ तक गया और जहाँ से घटा उसका क्या कर देते हैं, स्क्वायर कर देते हैं। उसका क्या कर देते हैं, उसका हम लोग स्क्वायर कर देते हैं। तो उसका हम लोग स्क्वायर कर देंगे। यहाँ पचास का हम लोग अगर स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा, नहीं पचास से पचास में अगर हम लोग गुना करेंगे तो कितना आएगा, पच्चीस सौ। डायरेक्ट ट्रिक के माध्यम से ऐसा क्वेश्चन को हल कर देना है। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। ऐसे ही वीडियो के लिए आप मेरे चैनल पे बने रहें।